Hello friends, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। चलिए आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ most important question. जैसा कि मुझे भी पता है आप लोगों का एग्जाम पास में आ रहा है, सत्रह तारीख को आप लोगों का एग्जाम है। आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी मटेरियल की ज़रूरत है, तो इसीलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आई हूँ। जो लोग चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि देखते बहुत सारे लोग हैं लेकिन लाइक बहुत कम आता है। देखिए लाइक करने में आपका एक जाता ही क्या है, मैं आप लोगों के लिए इतने सिलेक्टेड क्वेश्चन लेके आती हूँ, इतनी मेहनत से आप लोगों के लिए स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवा रही हूँ, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि आपके और फ्रेंड लोग भी इस वीडियो को देख सकें और उसका लाभ उठा सके। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना फर्स्ट क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है which collar is V shape in front and square shape at back. देखिए इसमें उस कॉलर के बारे में पूछा गया है जो सामने से वी शेप होता है और पीछे से स्क्वायर शेप में होता है। ऑप्शन ए है राउंड कॉलर, ऑप्शन बी है सेलर कॉलर, ऑप्शन सी है सॉल कॉलर, ऑप्शन डी है टेनिस कॉलर। तो इसका करेक्ट आंसर है option B sailor collar. Sailor collar जो होता है सामने की साइड से वी शेप में होता है और पीछे की साइड से क्या होता है, स्क्वायर शेप में होता है, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of sleeve type. देखिए यहाँ पे एक फिगर दिया हुआ है, इस फिगर में एक स्लीव है, उसमें स्लीव का टाइप पूछा गया है। ऑप्शन ए है प्लेन स्लीव, ऑप्शन बी है पफ स्लीव, ऑप्शन सी है किमोनो स्लीव, ऑप्शन डी है सैटिन स्लीव। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी सैटिन स्लीव। ये सैटिन स्लीव है, इसलिए option D is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which garment is constructed with kimono sleeve. देखिए इसमें पूछा गया है कौन सा गारमेंट किमोनो स्लीव के द्वारा बना होता है। ऑप्शन ए है बाबा सूट, ऑप्शन बी है जंप सूट, ऑप्शन सी है कुर्ती, ऑप्शन डी है जर्किन। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी जंप सूट। देखिए जंप सूट वो होता है जिसमें अपर और लोअर दोनों का दोनों एक साथ में ज्वाइंट होता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी जंप सूट। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of sleeve. देखिए यहाँ पे भी एक फ़ोटो दिया गया है, आपको दिखाई भी दे रहा है फिगर में। आप इस स्लीव को देखिए, स्लीव को देख के स्लीव की पहचान करिए। ऑप्शन ए है विशप स्लीव, ऑप्शन बी है सर्कुलर स्लीव, ऑप्शन सी है रेगनल स्लीव, ऑप्शन डी है पफ स्लीव। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सर्कुलर स्लीव। देखिए ये सर्कुलर स्लीव है, जैसा कि आपको फिगर में भी दिख रहा है कि ये सर्कुलर स्लीव है, इसलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of sleeve. देखिए ऊपर भी एक स्लीव दिखाई गई है और नीचे भी आप लोगों को एक स्लीव दिखाई गई है। देखिए इस स्लीव को देखिए अच्छी तरीके से और फिर इसकी पहचान करने को आपसे कहा गया है कि आप इसका नाम बताइए कौन सी स्लीव है।
ऑप्शन ए है प्लेन स्लीव, ऑप्शन बी है सर्कुलर स्लीव, ऑप्शन सी है बेल स्लीव, ऑप्शन डी है पफ स्लीव। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी बेल स्लीव। देखिए ये बेल स्लीव है, बेल स्लीव मीन्स घंटी नुमा आकार की, ऊपर से पतली नीचे से चौड़ी, जैसा कि फिगर में भी दिखाई दे रहा है आप लोगों को। तो ये बेल स्लीव है। देखिए मैं आप लोगों को पीछे भी लेके चलती हूँ। देखिए ये जो स्लीव है, इस स्लीव के बारे में हमने जो पढ़ा है ये सर्कुलर स्लीव है, ठीक है। स्लीव की आकृति आप लोग देख लीजिए, आकृति देख के एकदम माइंड में सेट कर लीजिए। ये कौन सी स्लीव है, ये सर्कुलर स्लीव है। अगला वाला जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को मैं फिर से लेके आ रही हूँ आप लोगों के सामने। ये बेल स्लीव है, ठीक है, दोनों देख लिया आप लोगों ने, ये बेल स्लीव है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग अपने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of sleeve is leg o' mutton. देखिए किस टाइप की स्लीव लेगो मटन की तरह होती है। ऑप्शन ए है कर्टन स्लीव, ऑप्शन बी है सर्टन स्लीव, ऑप्शन सी है रेगनल, ऑप्शन डी है किमोनो स्लीव। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सैटन स्लीव। देखिए जो सैटन स्लीव होती है वो लेगो मटन स्लीव की तरह ही होती है, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which sleeve has puff above and tight fitted below the elbow. देखिए इसमें उस स्लीव के बारे में पूछा गया है जो ऊपर से पफ होता है और एल्बो पे हमारे क्या होता है, फिटेड होता है, उसके बारे में पूछा गया है कौन सा है। ऑप्शन ए है लेगो मटन, ऑप्शन बी है विसप, ऑप्शन सी है किमोनो, ऑप्शन डी है रेगनल। तो इसका करेक्ट आंसर है option A leg o' mutton. Leg o' mutton क्या होता है, ऊपर से पफ होता है और एल्बो पे हमारे क्या होता है, फिटेड होता है, इसीलिए option A is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of sleeve type. देखिए यहाँ पे एक फिगर दिया हुआ आप लोगों के सामने, इसमें स्लीव का टाइप पूछा गया है, ये कौन सी टाइप का स्लीव है। ऑप्शन ए है shape turn back cuff, option B है बैंड कफ, ऑप्शन सी है stand turn back cuff, option D है फ्रेंच कर्व। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी बैंड कफ। देखिए यहाँ पे बैंड एक पट्टी लगी हुई है कफ की, जैसे आप लोगों के सामने दिख भी रहा है फिगर में। तो ये कौन सा कफ है, ये बैंड कफ है, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which button hole is use in fitted garment. देखिए फिटेड जो गारमेंट होते हैं, जैसे हमारे ब्लाउज वगैरह होते हैं, उसमें पूछा गया है कि कौन सा हम बटन होल यूज करते हैं। ऑप्शन ए है वर्टिकल, ऑप्शन बी है हॉरिजॉन्टल, ऑप्शन सी है डायगोनल, ऑप्शन डी है शेप। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी हॉरिजॉन्टल। हम हॉरिजॉन्टल बटन होल का यूज करते हैं फिटेड गारमेंट में, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of button hole. देखिए यहाँ पे एक फिगर दिया हुआ है, जैसे कि आप देख भी रहे हैं, इस फिगर को देख के और इसकी पहचान करनी है ये कौन सा बटन होल है।
ऑप्शन ए है bound button hole, option B है key hole button hole, option C है corded button hole, option D है बॉक्स बटन होल। तो इसका करेक्ट आंसर है option A bound button hole. देख लीजिए ये बाउंड बटन होल का पिक्चर है। देखिए पिक्चर से रिलेटेड जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, एक से दो क्वेश्चन, ये हो सकता है किसी के पेपर सेट में तीन भी आ जाए, मैं कह नहीं सकती इस तरह से। एक दो तीन आपके आने हैं तो हो सकता है इसमें से आ जाए आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन। तो अच्छी तरीके से फिगर वाले सारे क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, देख के आप लोग अपना तैयार कर लीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है option A bound button hole, bound button hole है ये। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग अपने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of collar are similar. देखिए इसमें पूछा गया है कौन से टाइप के कॉलर समान होते हैं। देखिए दो कॉलर दिया जाएगा, उसमें से पूछा जाएगा कौन कौन से समान होते हैं। ऑप्शन ए है round and sailor collar, option B है flat and Peter Pan collar, option C है sailor and flat collar, option D है round collar and Peter Pan collar. तो इसका करेक्ट आंसर है option B flat and Peter Pan collar. जो फ्लैट और पीटर पैन कॉलर होता है ये समान होते हैं, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the purpose of using canvas. देखिए इसमें पर्पस पूछा गया कैनवास को यूज करने का। क्वेश्चन फिर से देख लीजिए, पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग अच्छी तरीके से इसको करके आइएगा अगर यही सेम क्वेश्चन आ गया तो। हमारा क्वेश्चन है what is the purpose of using canvas. देखिए इसमें पर्पस पूछा पूछा गया है कैनवास मतलब बकरम को यूज करने का हमारा पर्पस उद्देश्य क्या होता है उसके बारे में पूछा गया है। ऑप्शन ए है प्रोटेक्शन, ऑप्शन बी है डेकोरेशन, ऑप्शन सी है स्ट्रेंथ, ऑप्शन डी है शेप। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी स्ट्रेंथ, मतलब मजबूती के लिए हम बकरम क्यों यूज़ करते हैं कपड़े में, हमारा कपड़ा मजबूत हो जाए। जैसे कि आप लोग जानते भी अगर शर्ट वगैरह हम बनाते हैं कॉलर पे कफ पे हम लोग क्यों लगाते हैं, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा दबाव पड़ता है और वहाँ पे मजबूती बनी रहे, इसीलिए हम लोग बकरम का यूज़ करते हैं। और यहाँ क्वेश्चन में दिया गया है कि क्या उद्देश्य होता है, तो मजबूती के लिए लगाया जाता है, इसीलिए option C is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which garment raglan sleeve is use. देखिए इसमें पूछा गया है कौन से गारमेंट में रेगनल स्लीव का यूज किया जाता है, रेगनल स्लीव लगाया जाता है। ऑप्शन ए है फॉर्मल शर्ट, ऑप्शन बी है टी शर्ट, ऑप्शन सी है जंप सूट, ऑप्शन डी है बेसिक कमीज। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी टी शर्ट। देखिए टी शर्ट में रेगनल स्लीव ज़्यादातर यूज होता है, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है how to give frill effect to sleeve. देखिए हम स्लीव में फ्रिल का इफेक्ट कैसे देंगे। ऑप्शन ए है by pleat and elastic, option B है by pleat and gathering, option C है by gathering and tucks, option D है by gathering and elastic. तो इसका करेक्ट आंसर है option B by pleat and gathering. हम प्लीट और गैदरिंग के द्वारा हम फ्रिल का इफेक्ट दे सकते हैं, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which sleeve has gathering at top and bottom. देखिए इसमें उस स्लीव के बारे में पूछा गया है जिसमें गैदरिंग मतलब चुन्नटें होती हैं, ऊपर भी और नीचे भी दोनों तरफ चुन्नटें होती हैं, उसके बारे में पूछा गया है। ऑप्शन ए है विसप स्लीव, ऑप्शन बी है प्लेन स्लीव, ऑप्शन सी है पफ स्लीव, ऑप्शन डी है बेल स्लीव। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी पफ स्लीव। देखिए पफ स्लीव में ऊपर भी चुन्नटें होती हैं, नीचे भी चुन्नटें होती हैं, तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी पफ स्लीव। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है how the sleeveless arm hole are finished. देखिए इसमें स्लीवलेस आर्म होल को पूछा गया है कि हम कैसे फिनिश कर सकते हैं। ऑप्शन ए है शेप्ड हेमिंग, ऑप्शन बी है शेप्ड फेसिंग, ऑप्शन सी है शेप्ड ट्रिमिंग, ऑप्शन डी है गैदरिंग। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी शेप्ड फेसिंग। हम शेप्ड फेसिंग के द्वारा उसी शेप में फेसिंग काट के हम स्लीवलेस आर्म होल को हम फिनिश कर सकते हैं, इसीलिए option B is the correct answer. देखिए फ्रेंड, अगर आप लोगों को इसकी डिटेल पढ़नी होगी तो मेरे द्वारा चलाई गई ऑनलाइन क्लासेस को आप लोग दिए गए संपर्क नंबर पर संपर्क करके पूरी की पूरी थ्योरी डिटेल में पढ़ सकते हैं। और जो लोग चैनल पर नए हैं मैं बता देती हूँ, मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने चैनल का टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया है। आप लोग वहां से टेलीग्राम चैनल का लिंक लेके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहां पे संडे संडे फ्री क्लासेस चलती है, डेली एट पी एम में वहां पे क्विज चलता है। क्विज के माध्यम से मैं MCQ क्वेश्चन लेके आती हूँ, जिससे आप लोगों के पेपर तक की बहुत अच्छी तरीके से तैयारी हो जाएगी। एंट्रेंस एग्जाम में तो आपको हेल्प मिलेगी मिलेगी, जब आपका CITS में एडमिशन हो जाएगा तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे स्टडी मटेरियल भी बहुत सारा प्रोवाइड करवाया जाता है, क्विज भी चलता है और संडे संडे फ्री क्लासेस भी चलेंगे। ना चैनल ज्वाइन करने की कोई फ़ीस है, ना स्टडी मटेरियल की कोई फ़ीस है, ना क्विज की कोई फ़ीस है, कोई फ़ीस नहीं है, सब आपको क्लासेस वगैरह फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप लोग जल्दी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो सके। ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the last operation in shirt stitching. देखिए इसमें पूछा गया है वो सबसे लास्ट में काम कौन सा किया जाता है जब हम शर्ट की सिलाई करते हैं, उसके बारे में पूछा गया। ऑप्शन ए है हेमिंग, ऑप्शन बी है पैकिंग अटैचिंग, ऑप्शन सी है making button hole, option D है कॉलर अटैचिंग। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी कॉलर अटैचिंग। देखिए हम सबसे लास्ट में जो शर्ट सिलते हैं उसमें सबसे लास्ट में काम क्या करते हैं, वो हम कॉलर को जोड़ने का काम करते हैं, इसीलिए option D is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है how the bottom of the churidar is appeared. देखिए चूड़ीदार का बॉटम किस तरीके से संबंधित है उसके बारे में पूछा गया है। ऑप्शन ए है बॉर्डर, ऑप्शन बी है नैरो, ऑप्शन सी है लूज फिटेड, ऑप्शन डी है टाइट फिटेड। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी टाइट फिटेड। देखिए चूड़ीदार का जो बॉटम होता है, नीचे का हिस्सा होता है, वो फिटेड होता है, एकदम टाइट फिटेड होता है, इसीलिए option D is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज चूड़ीज। चूड़ीज क्या है? ऑप्शन ए है पैंट, ऑप्शन बी है फोल्ड, ऑप्शन सी है टाइट, ऑप्शन डी है नैरो। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी फोल्ड। ये मुड़े हुए भाग होते हैं, जैसा कि आप लोगों को भी पता है। चूड़ी क्या होती है हमारी, जो चूड़ीदार सलवार में हमारी पैजामे में बनती है वो क्या होती है, हमारी फोल्ड होती हैं। जितना ज़्यादा फोल्ड आते हैं हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं इतनी ज़्यादा चूड़ियाँ पड़ रही हैं। तो चूड़ीज क्या है, फोल्ड हैं, इसीलिए option B is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which garment has kali centre piece and side piece. देखिए इसमें गारमेंट में पूछा गया है कि किस गारमेंट में कली होती है, बीच में भी और साइड पीस में भी कलियां जोड़ी जाती हैं। ऑप्शन ए है पैंट, ऑप्शन बी है कमीज, ऑप्शन सी है सलवार, ऑप्शन डी है चूड़ीदार। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सलवार। देखिए आपको भी पता है चार कली की छह कली की हमारी पेटीकोट तो बनते बनते हैं, हमारे सलवार भी बनते हैं। साइड का पैनल होता है और आगे पीछे का पैनल होता है। आप लोगों ने जिसने भी सलवार सिला होगा उसको पता होगा कि हम सलवार में भी क्या करते हैं, कलियाँ जोड़ते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सलवार। ठीक है, आज की वीडियो में फ्रेंड बस इतना ही। इससे आगे के क्वेश्चन जल्दी ही मैं अपना नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए लेके आऊँगी। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगती है। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.